जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि रैंकिंग कंपटीशन के अंदर अब जब लकी ड्रॉ हुआ था तो जियान और लियू किंग की आपस में लड़ने की बारी आ गई थी। एल्डर जिन्होंने ये अनाउंस किया था, वो जियान के लिए बुरा फील करने लगते हैं और जियान भी लियू किंग को घूर कर देख रहा था, जिसे देख जियान कहती है कि अगर तुम चाहते हो तो मैं लियू किंग को पीट देती हूँ, जिससे तुम उसे हरा सको और फिर तुम एडवांस में प्रमोट हो जाओगे, जिस पर जियान उसको चुप करके अपने साथियों से कहता है कि तुम लोग मुझ पर विश्वास रखो। सभी लोग चिंता में थे, इसलिए उसने ये कहा और ल्यूफी फिर खुश होने लगती है, क्योंकि यही तो वो चाहती थी कि उसका भाई ल्यू किंग जियान को पीटे। अब ल्यू किंग नीचे अरीना में आ जाता है और जी जूनियर भी जियान से कहती है कि मुझे पता है कि तुम सही सलामत रहोगे। जियान उसको चिंता ना करने को कहकर अब एरीना में कूद जाता है और ल्यू किंग उसे कहता है कि मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे शर्मिंदा नहीं करोगे और मुझे आसानी से नहीं जीतने दोगे। वो दोनों अपने अपने वेपन्स निकालकर एक दूसरे के सामने आ जाते हैं और जियान किंग लियान बियान से अपना आर्मर क्रिएट करता है और अपनी तलवार को लेकर ल्यू किंग की तरफ़ हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। लेकिन ल्यू किंग उसकी तलवार को एक ही हाथ से रोक देता है और उसे पीछे धकेल देता है। ये देखकर ल्यूफी को बहुत अच्छा लगता है और वो कहती है कि यहाँ कोई भी मेरे भाई जितना ताकतवर नहीं। जियान फिर से अपनी तलवार को लेकर उस पर हमला करता है और उसको अपनी तलवार देकर मारता है। ल्यू किंग उसे वहीं स्टॉप करने की कोशिश करता है और ये तलवार उसके माउंटेन रिपर से ज़्यादा भारी है और वो थोड़ी कमज़ोरी भी महसूस कर रहा है। और फिर तभी जियान पीछे से आकर ऑक्टापुल कोलैप्स का स्यू करके ल्यू किंग को पंच मारने ही लगता है कि तभी एंड मौके पर ल्यू किंग उसे देख लेता है और उसकी तलवार को वहीं छोड़कर वो जियान को भी पंच मारता है और दोनों एक दूसरे को पीछे धकेलने लगते हैं। ल्यू किंग जियान की तारीफ़ करते हुए कहता है कि तुम स्ट्रॉन्ग तो हो, लेकिन मेरे जितना स्टेमिना नहीं तुम में। लेकिन तभी जियान अपना पंच एक्टिवेट करता है और ल्यू किंग दूर धकेल दिया जाता है। ये देखकर सब हैरान हो जाते हैं कि जियान ने ल्यू किंग को पीछे धकेल दिया है। जियान कहता है कि क्या अब हमारे बीच सीरियस फाइट हो सकती है? ल्यू किंग इविल स्माइल करते हुए अब अपने ऑरा को निकालता है और जियान से कॉम्बैट फाइट करने चला जाता है। जियान भी तीन हज़ार लाइटनिंग स्ट्राइक का यूज़ करता है और दोनों में कॉम्बैट फाइट होने लगती है, जिसमें दोनों ही एक दूसरे पर भारी पड़ रहे हैं। वो दोनों ही बहुत ज़्यादा फास्ट हैं और उनके इतने फास्ट स्पीड की वजह से उनको कोई अच्छे से देख भी नहीं पा रहा है। इनकी ऐसी फाइट चलती ही जा रही थी और जियान समझ जाता है कि वो इसे ऐसे नहीं हरा पाएगा। ल्यू किंग आखिर रैंकिंग लिस्ट के थर्ड नंबर पर है। ल्यू किंग जियान को रुका हुआ देखकर पूछता है कि क्या हुआ, अब और नहीं लड़ा जा रहा। ऐसा कहकर वो जियान पर हमला कर देता है और उसको कई सारे पंच मारने लगता है, लेकिन जियान वहीं खड़े खड़े अपने आमर के दम पर उससे बच रहा है। वो अपनी फ्लेम्स को एक्यूमुलेट कर रहा है। ल्यू किंग भी अब अपने ऑरा को निकाल कर कहता है कि देखते हैं कि कितनी देर तक तुम्हारा आमर टिक पाता है। ल्यू किंग अब उस पर अपने घातक अटैक्स करने लगता है और जियान सिर्फ़ अपने हाथों को शील्ड बनाकर और अपने आमर के दम पर बच रहा है और उसका आमर धीरे धीरे क्रैक होकर टूटने भी लगता है। ये देखकर ल्यूफी को काफ़ी मज़ा आता है और वो कहती है कि अब जियान को कोई नहीं बचा सकता। लिनजुआ भी कहता है कि जियान बहुत ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन ल्यू किंग के साथ बैटल करना फिर भी मुश्किल है और इस बार शायद उसे हार देखनी पड़ सकती है। ल्यू किंग जियान पर कंटिन्यूअस अटैक करा जा रहा है और जियान के आमर में धीरे धीरे क्रैक आ रहा है और फिर फाइनली ल्यू किंग के जोरदार अटैक से वो आर्मर पूरी तरह टूट जाता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि जियान अपनी दो फ्लेम्स को मर्ज करके बुद्धा लोटस फायर एंगर बना रहा है और इसलिए वो बिना किसी अटैक या डिफेंस के इतनी देर से खड़ा था। ल्यू किंग जब जियान पर हमला करने के लिए आता है तो तभी जियान उस पर ये लोटस छोड़ देता है। ल्यू किंग तुरंत पीछे होता है और डिफेंस पोजीशन में खड़ा हो जाता है और ये लोटस उससे टकरा जाता है। वहाँ बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और ये देखकर जियान के दोस्त खुश हो जाते हैं और लिन जियाओ के साथ ही कहते हैं कि मैंने सुना था कि जियान ने पावरफुल लोटस फाइटिंग स्किल को मास्टर कर लिया है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन नहीं होगा ना, जिस पर लिन जियाओ कहता है कि जियान डॉलिंग पर प्रमोट हो गया है, जिस वजह से उसकी फाइटिंग स्किल्स की पावर भी काफ़ी इंक्रीज हो गई है, लेकिन वहाँ बहुत ज़्यादा धूल थी, इसलिए वो ल्यू किंग को नहीं देख पा रहे थे कि आखिर उसकी हालत क्या है। जियान अब धूल के अंदर देखता है और ल्यू किंग वहाँ से बाहर निकल कर आता है, जो कि थोड़ा घायल है, लेकिन इसके कपड़े फट गए थे और हर तरफ़ उसके धूल मिट्टी लगी है। अपने बॉस ल्यू किंग को सही सलामत देकर वो बहुत खुश होते हैं और ल्यू किंग भी कहता है कि तुम काफ़ी अच्छे वॉरियर हो और अब लगता है कि तुम मेरे माउंटेन क्रैकिंग गन के असली हकदार हो। मैंने वो लिन जियाओ के लिए बचा कर रखा था, लेकिन अब तुम पर यूज़ करने के बाद मुझे बिल्कुल रिग्रेट नहीं होगा। अब अगर तुमने मेरे उस अटैक को झेल लिया तो मैं खुशी खुशी थर्ड पोजीशन तुम्हें अपने हाथों से दे दूँगा। ये देखकर ऑडियंस हैरान हो जाती है कि ल्यू किंग को माउंटेन क्रैकिंग स्पीयर यूज़ करने की नौबत आ गई, यानी जियान कितना ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन वो इससे तो नहीं बच पाएगा, क्योंकि इसकी एनर्जी इतनी ज़्यादा इंटेंस है कि इनर कोर्ट में ये बहुत कम ही देखने को मिलती है। ये ईयर का डार्केस्ट डे होने वाला है और ल्यूफी भी ये देखती है और कहती है कि ये mysterious high level fighting skill है और जियान इससे तो बिल्कुल नहीं बच पाएगा। और जियाओ भी सोचता है कि ल्यू किंग अब अपने पर आ रहा है और ना जाने कैसे जियान इसके अटैक से बच पाएगा। जियान इस सब के बावजूद भी नहीं डरता है और कहता है कि चलो आप अपना अपना लास्ट मूव ट्राई कर ही लेते हैं और देखते हैं कि कौन आखिर में टिका रहता है। टॉप टेन में आने के लिए मैं डिसाइड कर चुका हूँ, इसलिए अब मैं पीछे नहीं हटूँगा। वो अपनी तलवार को लेता है और उसमें फ्लेम एक्टिवेट करने लगता है। लिन सियाओ का दोस्त पूछता है कि आखिर ये किस तरह की फाइटिंग स्किल है, जिस पर लिन Xiao heaven and अर्थ के फिनोमेना को एनालाइज करते हुए कहता है कि ये हाई लेवल स्किल लग रही है। आखिर जियान के पास कितने कार्ड्स हैं जो उसने अभी शो नहीं किए? एल्डर्स भी सोचने लगते हैं कि इन दोनों के बीच बैटल अचानक से दस गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैसे हो गई? लेकिन अगर ये दोनों लड़ते लड़ते आउट ऑफ़ कंट्रोल हो गए तो मुझे इनके बीच इंटरवीन करना ही होगा। ल्यू किंग और जियान दोनों ही अपनी फाइटिंग लेवल स्किल को समन करने लगते हैं और फिर ल्यू किंग हवा में उछलकर जियान पर ग्रेट अटैक रॉक यानी माउंटेन क्रैकिंग गन का यूज़ कर देता है और जियान भी उसके रेस्पॉन्स में फ्लेम डेवरिंग वेव रूलर का यूज़ करता है और उन दोनों के अटैक आपस में टकराने लगते हैं। दो हाई लेवल फाइटिंग स्पिरिट अब आपस में टकराकर एक दूसरे को पीछे धकेल रही हैं। जियान और ल्यू किंग दोनों एग्जॉस्ट हो चुके हैं और वो बस अपनी फाइटिंग स्पिरिट्स को आपस में लड़ते देख रहे हैं। उन दोनों की फाइटिंग स्पिरिट्स बड़ा रूप लेने लगती हैं और उनके एनर्जी वेव्स आसपास आकर ऑडियंस के ऊपर भी गिरने लगते हैं। लोग डरने लगते हैं और शील्ड क्रिएट करने लगते हैं खुद को बचाने के लिए। ये फाइटिंग स्पिरिट्स बड़ी होती ही जा रही हैं और सभी लोग इसकी एनर्जी से अफेक्ट हो रहे हैं और कुछ तो बेहोश भी हो जाते हैं। वहाँ खड़ी मूर्तियाँ भी टूटने लगती हैं और इसलिए तभी वहाँ एल्डर इंटरवीन करते हैं और स्पेस ब्लॉकेजेस का यूज़ करके उस पूरी की पूरी फाइटिंग स्पिरिट्स के चारों तरफ़ शील्ड क्रिएट कर देते हैं और उसको ब्लॉक कर देते हैं। ये सीन देखने में बहुत ज़्यादा आइकॉनिक है, क्योंकि एक ही एल्डर ने इतने सारे स्पेस पोर्टल्स क्रिएट करके इतनी हाई लेवल फाइटिंग स्पिरिट को ब्लॉक कर दिया है और वो अब अपनी एनर्जी से इनकी फाइटिंग स्पिरिट्स को सप्रेस करने की कोशिश करते हैं और धीरे धीरे उनकी फाइटिंग स्पिरिट वैनिश होने लगती है। ऑडियंस भी कहती है कि ये दोनों टॉप टेन में आने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं। अब वो धीरे धीरे वैनिश हो रही है, लेकिन तभी अचानक से उनकी फाइटिंग स्पिरिट की एक बूंद नीचे टपक जाती है और वो एरिना में गिरने लगती है। जी जूनियर तुरंत जियान को बचाने के लिए भागती है और वो उसको हालाँकि बचा लेती है, लेकिन जियान काफ़ी ज़्यादा घायल हो जाता है। लियू किंग भी काफ़ी ज़्यादा घायल हो जाता है और बेहोश हो जाता है। ये दोनों ही नहीं उठ पा रहे हैं और जी जूनियर को जियान के लिए चिंता होने लगती है। वहीं एल्डर आते हैं और कहते हैं कि मैंने इन दोनों की बॉडी को सील कर दिया था, जिस वजह से इन्हें ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। ल्यूफी अपने भाई को उठाने लगती है और लिन जियाओ कहता है कि ये इनर कोर्ट रैंकिंग कंपटीशन का सबसे डिस्टर्बिंग इवेंट है। वहीं एल्डर बताते हैं कि ये दोनों कोमा में चले गए हैं। बाकी एल्डर्स जब पूछते हैं कि फिर ये मैच कौन जीता तो वो कहते हैं कि ये मैच ड्रॉ हो गया है और ये दोनों ही टॉप टेन में आ गए हैं। अब एल्डर अनाउंस करते हैं कि कंपटीशन अब खत्म हो गए हैं और क्योंकि ये दोनों ही कोमा में हैं, इसलिए ये दोनों ही टॉप टेन के अंदर अपनी जगह बना चुके हैं। लिन जियाओ थोड़ा दुखी हो जाता है कि उसे जियान या लियू किंग से लड़ने का मौका अब नहीं मिलेगा। अब एल्डर और भी बताते हैं कि प्रीवियस रूल्स के अकॉर्डिंग जो भी टॉप टेन में आता है तो वो स्टूडेंट्स जिसने रैंकिंग कंपटीशन में पार्ट नहीं लिया है, वो इनमें से किसी को भी चैलेंज कर सकता है। ऑडियंस सोचने लगती है कि ये टॉप टेन में आने वाले सभी मॉन्स्टर्स हैं और भला कौन इन्हें चैलेंज करने की हिम्मत करेगा। जी जूनियर जियान को सहला रही थी और वो जियान से कहती है कि तुम मेरी डार्जिलिंग साइड यानी मेरी ब्राइट साइड देखना चाहते थे ना तो मैं तुम्हें दिखाती हूँ। जी जूनियर खड़ी होती है और कहती है कि मैं लिन जियाओ को चैलेंज करना चाहती हूँ। ये सुनकर सभी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं क्योंकि लिन जियाओ लियू किंग से भी ज़्यादा शक्तिशाली है और जी जूनियर इसे चैलेंज करने की कह रही है। लिन जियाओ भी ये सुनकर हैरान है, लेकिन अब क्योंकि चैलेंज दिया है, इसलिए लिन जियाओ को वहाँ आना पड़ता है और ये दोनों एरिना में आ जाते हैं। लिन जियाओ कहता है कि अगर मेरे से कोई गलती हो गई है तो तुम वैसे ही बता सकती हो, मैं उसका रिपेंट ज़रूर करूँगा, लेकिन इस तरह चैलेंज करना मैं समझा नहीं, जिस पर जी जूनियर कोई रिप्लाई ना करके सीधा उस पर हमला कर देती है। लिन जियाओ उससे डिफेंस करता है, लेकिन वो नहीं कर पाता और कई कदम पीछे धकेल दिया जाता है और फिर तभी जी जूनियर उस पर अपने ब्लेड से हमला कर देती है, जिससे वो बाल बाल बचता है। इनर कोर्ट में जियान के बाद अगर कोई सबसे ज़्यादा ताकतवर है तो वो लिन जियाओ है और जी जूनियर लिन जियाओ पर बहुत आसानी से अटैक कर रही है, जिससे लिन जियाओ का बच पाना मुश्किल हो जा रहा है और ये देखकर सब हैरान है। जी जूनियर उस पर कई सारे ब्लेड्स फेंकती है, जिससे लिन जियाओ अपनी तलवार से बचने की कोशिश करता है और लिन जियाओ फिर अपनी कई सारी तलवार उस पर फेंकता है, जिससे जी जूनियर सिर्फ़ एक ही हाथ से खड़े खड़े बच जाती है और अपने हाथ से ही उसकी ही तलवार को उस पर रिफ्लेक्ट कर देती है, जिससे लिन जियाओ का फिर से बच पाना मुश्किल हो जाता है और उसका पैर लड़खड़ाने भी लगता है। अब वो क्विंग यान जियान एंग का यूज़ करता है और बहुत बड़ी तलवार को समन करके जी जूनियर की तरफ़ फेंकता है। जी जूनियर उसे भी सिर्फ़ अपने एक हाथ से डिफेंस कर देती है और उसके इतने ताकतवर अटैक को चकनाचूर कर देती है और फिर उसके पास जाकर उसकी गर्दन पर तलवार रख देती है, जिस वजह से लिन जियाओ को सरेंडर करना पड़ता है। सभी जियान की गर्लफ्रेंड की इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ देखकर हैरान है और ल्यूफी को तो यकीन ही नहीं होता कि ये इतनी स्ट्रॉन्ग कैसे है।
वो पूछती है कि अगर तुम इतनी स्ट्रांग हो तो तुमने टॉप टेन के अंदर आने वाले कंपटीशन में पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया? लिन जियाओ भी कहता है कि मैंने समझा था कि इस साल सबसे ज़्यादा ताकतवर स्टूडेंट जो आया है, वो जियान है, लेकिन तुमको देखकर मेरी ये गलतफहमी दूर हो गई। तुम्हारी जितनी स्ट्रेंथ है, तुम तो जियान के मुकाबले की हो, जिस पर जी जूनियर कहती है कि मुझे रैंकिंग कंपटीशन में कोई इंटरेस्ट नहीं है और न मुझे तुमसे कोई दिक्कत है। मैंने तुम्हें बस चैलेंज किया क्योंकि जियान मेरी डैजलिंग साइड देखना चाहता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इसे नहीं देख पाया। लिन जियाओ भी सोचती है कि जियान कितना लकी है कि उसे जी जूनियर जैसी लड़की मिली। यहाँ ये सब हो रहा था और वहीं दूसरी तरफ़ हम कुछ लोगों को जो उड़ने वाले घोड़े पर बैठकर कहीं जा रहे हैं, उन्हें देखते हैं और ये ब्लैक हॉर्न डोमेन में जा रहे हैं और इन्हें दिखाने के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।